Hello friends, welcome back to my channel Divya Help Kitchen. आज मैं आपको बहुत ही आसान तरीके से, बहुत ही ईजी तरीके से आप अपनी स्किन का कलर फेयर कैसे कर सकते हो वो बताऊंगी। तो आप ये लाइव रिजल्ट देख सकते हो कितने अच्छे तरीके से आपकी स्किन फेयर हो जाएगी और पहले अटेम्प्ट में आपको बहुत ही अच्छे रिजल्ट देखने को मिलने वाले हैं, घर ही के सामान होने वाले और दो तीन चीज़ें मैं यूज़ करूँगी और बहुत ही अच्छी तरीके से आपको रेमेडी बनाना बता दूँगी। तो आप इसको हाथों पैरों पर ट्राई कर सकते हो, चेहरे पर ट्राई कर सकते हो और अगर आपकी डार्क नेक की प्रॉब्लम है तो आप वहाँ पर भी ट्राई कर सकते हो। तो प्लीज़ अभी तक जिन्होंने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया वो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि जो भी मेरी वीडियोज़ होंगी ना उनकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास आएंगी। ये रेमेडी जितनी आप देख सकते हो बहुत ही आसान तरीके से जितना अच्छा रिजल्ट दिखा रहे हैं ना उतनी ईजी बनने में भी है। आपको कोई भी दिक्कत लेने की ज़रूरत नहीं है, घर ही के सामान से बन जाएगी ये। तो आपको ऐसा नहीं है कि आपको मार्केट में जाके कुछ चीज़ें लेके आनी पड़ेंगी, कोई मेडिसिन वगैरह लेके आनी पड़ेंगी, नहीं, ये घर के ही चीज़ों से बन जाएगी। तो आप ये देख सकते हो मैंने सबसे पहले एलोवेरा ले रखा है। एलोवेरा ऐसी चीज़ है जो आपके घर में ना एलोवेरा का पेड़ तो होता ही होगा, और नहीं भी है तो एलोवेरा जेल तो सभी के पास अवेलेबल हो ही जाता है। तो आपको इस तरीके से एलोवेरा जेल ले लेना अगर आपके पास एलोवेरा फ्रेश एलोवेरा नहीं है तो। बट अगर आपके पास फ्रेश एलोवेरा है ना तो बहुत ही अच्छी बात है। आपको इसका ना थोड़ी देर के लिए एलोवेरा को रखना है काट कर, ताकि जो इसकी लार होती है ना येलो कलर की लार, वो निकल सके, क्योंकि आपको उसको नहीं लगाना है चेहरे हाथ पैरों पे भी किसी पे भी। तो आपको येलो लार को निकाल देना, जहाँ से निकल रही थी उस पार्ट को भी आपको निकाल देना। और फिर आपको ना वाइट पार्टिकल इस तरीके से आपको ग्रीन पार्टिकल ऊपर से हटा लेना, और जो आप देख सकते हो वाइट पार्टिकल है ना उसमें आपको थोड़ा सा हल्दी डालना है। हल्दी मैंने कस्तूरी हल्दी का यूज़ किया, आप ये देख सकते हो। तो कस्तूरी हल्दी और अब जो वाइट पार्टिकल है ना उनको दोनों को एक साथ ही निकालेंगे हम। तो ये मैं चम्मच की हेल्प से इस तरीके से दोनों ही चीज़ों को एक साथ निकाल रही हूँ। तो मैं इसमें कोई भी ऐसी चीज़ें नहीं डालूंगी जो आपके घर में अवेलेबल ना हो, जो घर में अवेलेबल हो ना वही चीज़ें मैं आपको डालकर इसमें बताऊँगी। तो मैंने हल्दी और आप देख सकते हो इस तरीके से जो एलोवेरा जेल था ना, एलोवेरा ही बोल सकते हैं इसको जेल, तो ये वाइट पार्टिकल जो था ना वो उसको मैंने डाल दिया है। तो अब इसको ना अच्छी तरीके से कर लेंगे पहले तो मिक्स, और फिर इसको ना जो अदरक कूटने वाली होती है ना उससे अच्छी तरीके से कूट लेंगे, क्योंकि आपको अगर जार में पीसना है तो आप पीस सकते हो, बहुत ही अच्छी बात है। बट इतना सा जार में पीसोगे तो बिना मतलब में आपको फिर धुलना वुलना पड़ेगा जार को, इसीलिए नॉर्मली आपको इस तरीके से ले लेना है। तो चम्मच की हेल्प से आप इस तरीके से इसको प्रेस कर सकते हो, और अगर चम्मच की हेल्प से मैश हो रहा है तो बहुत ही अच्छी बात है, मैशअप अगर आपका हो रहा है तो। अगर नहीं हो रहा है ना तो जो अदरक कूटने वाली होती है ना उससे आप कूट सकते हो। तो मैं तो सबसे पहले मैंने तो ट्राई कर लिया था ये इस तरीके से चम्मच से, तो चम्मच से तो थोड़ा बहुत हो गया था, मिक्स हो गया था। और अब मैं इस तरीके से इसको कूट रही हूँ अदरक कूटने वाले से, जैसे अदरक को कूटते हो ना उसी तरीके से आपको कूट लेना है। बट इस चीज़ का ध्यान रखना है कि आप जब भी इस रेमेडी को ट्राई करो ना उसके बाद अच्छी तरीके से हाथों को और जो भी बर्तन है उनको अच्छे तरीके से साबुन से धुल लीजिए, क्योंकि क्या होता है ना कि एलोवेरा थोड़ा कड़वा रहता है तो आपके हाथों में पूरा कड़वा फ्लेवर आ जाता है। तो अगर आप कुछ भी खाते वाते हो ना फिर वो कड़वाहट लगती है, तो मैं आपको पहले ही इसको सजेस्ट कर देती हूँ इस चीज़ को। और एलोवेरा जिनके फ़ायदा करता है ना, मैं आपको गारंटी दे रही हूँ आपको इतना अच्छा रिजल्ट दिखाएगा ना कि आप खुद भी एक बार तो शौक हो जाओगे। तो इसको बिल्कुल ये आप देख सकते हो अच्छी तरीके से कर लेना है मिक्स, और ये रेमेडी बहुत ही आसान तरीके से बन के तैयार हो गई। तो आपको तो मिनटों में बिल्कुल सेकंडों में आप इसको बना लोगे, ट्राई कर लोगे। तो इस तरीके से अच्छी तरीके से इसको कूट लेंगे। इसमें थोड़ा टाइम लगता है बट इसमें बहुत ही फ़न भी होता है, मज़ा भी आता है। और साथ साथ में आपको ना कोई ऐसी चीज़ बर्तन वर्तन की ज़रूरत भी नहीं रहेगी जो आपको धुलना पड़े, एक ही बर्तन में आप इसको बना के तैयार कर सकते हो।
तो इस तरीके से देख सकते हो जो एलोवेरा होता है ना वो स्किन ग्लोइंग के लिए बहुत ही अच्छा काम आता है। अगर कोरियन स्किन अगर आपने देखी हो लड़कियों की और लड़कों की तो वो उनकी बहुत ही ज़्यादा शाइनिंग करती है, ग्लासी स्किन रहती है, क्योंकि वो एलोवेरा जेल यूज़ करते हैं। बट एलोवेरा जेल हमारे को यूज़ करना ही नहीं है ना, हमने तो नॉर्मली एलोवेरा ले रखा है उसी को यूज़ कर लेंगे। तो अब इसमें ना ना मैंने रोज़ वाटर लिया तो रोज़ वाटर डाल देंगे। रोज़ वाटर क्यों डाला है मैं आपको बताती हूँ। तो रोज़ वाटर आपकी स्किन को शाइनिंग बनाएगा और साथ साथ में ब्राइट करेगा स्किन को। तो अब इसमें रोज़ वाटर डाल देंगे। अगर आपके पास रोज़ वाटर नहीं है तो आप गुलाब ले सकते हो। जो गुलाब होता है ना नॉर्मली पेड़ वाला गुलाब, वही फल आप ले सकते हो। उसको आप थोड़ा सा ना कूट कर ले सकते हो, इसमें डाल सकते हो। तो ये देख सकते हो बिल्कुल जैसे लार होती है ना उस तरीके से आपको लग रही होगी ये। तो इसी तरीके से आपको बनानी है। इसको अगर चेहरे पे भी ट्राई करोगे तो बहुत ही अच्छे रिजल्ट आपको देखने को मिलेंगे। तो मैंने ना कस्तूरी हल्दी ली थी, मैं आपको कस्तूरी हल्दी का भी कुछ राज बता देती हूँ। तो कस्तूरी हल्दी आप लो ना तो एक चम्मच लो। अगर आपके पास कस्तूरी हल्दी तो बहुत ही अच्छी बात है, क्योंकि ये फेशियल के लिए यूज़ की जाती है ज़्यादातर। बट अगर आपके पास नॉर्मल हल्दी भी है ना तो कोई दिक्कत नहीं है। आप जो कस्तूरी हल्दी एक चम्मच ले लो ना, वही आपको ना जो नॉर्मल हल्दी लो ना तो उसको आधी चम्मच से भी कम लेना है, क्योंकि क्या होता है ना हल्दी लगाने के बाद पीलापन ज़रूर आता है, येलोपन ज़रूर आता है। मेरे कई व्यूवर्स का भी ये प्रॉब्लम है, बहुत ज़्यादा क्वेश्चन है। तो हल्दी लगाने के बाद कलर तो आएगा, बट आपके आधे घंटे बाद आप धुलोगे ना उसको दोबारा चेहरे को तो वो बिल्कुल कलर चला जाएगा और आपकी निखार आएगा, नेचुरल निखार। और वो एक दो दिन ये पता है क्या होती है ऐसी रेमेडीज़, ये आप देख सकते हो नेचुरली बनती है ना, तो ये देसी रेमेडीज़ होती हैं। तो ये पता है असर एक साथ ही नहीं दिखाती हैं कि आपने लगाया, चेहरा धुल लिया और आपको असर दिख गया, ऐसा बिल्कुल नहीं होता है। आप इसको लगाते हो ना, चेहरा वहरा धुलते हो, उसके बाद ये दो तीन घंटे बाद थोड़ा सा थोड़ा निखार देखने को मिलता है, और फिर दो तीन घंटे बाद भी आप अगर आप एक दो दिन बाद देखोगे तो वो ज़्यादा निखार देखने को मिलेगा। तो ये होती है देसी चीज़ों में खासियत। तो ये तो ये देख सकते हो मैंने ना पैरों में इसको लगा लिया। तो पैरों में मैंने क्या किया, टब नीचे रख रखा है और फिर ये ना मैंने मम्मी के पैरों में लगवा के दिखाया, आप देख सकते हो। तो इस तरीके से टब में आपको पैर रख लेना है दोनों के दोनों, और फिर अच्छी तरीके से कर लेनी है मसाज। तो ब्राइड्स भी शादी से पहले आप देख सकते हो ये हल्दी ही ट्राई करवाती है, क्योंकि हल्दी यार एक नेचुरल चीज़ होती है और ये बहुत ही अच्छी तरीके से ब्राइट और ग्लो लुक देती है हमारी स्किन को। तो आप इसको चेहरे पे भी ट्राई करोगे तो कोई दिक्कत नहीं है। कस्तूरी हल्दी आपको ले लेनी है तो वो कलर ज़्यादा नहीं लेके आएगा, पीलापन नहीं लेके आएगा। और पीलापन अगर आपको प्रॉब्लम ही है तो आप ना कहीं पे भी जा रहे हो ना शादी वादी पार्टी वार्टी पहले में जाने से पहले आप इसको चार से पाँच घंटे पहले लगा के तैयार कर लेना, रख लेना अपने चेहरे पे। और फिर ना क्या करना, पंद्रह से बीस, चार से पाँच घंटे जहीं पे जहाँ पे भी आप जा रहे हो ना उससे चार से पाँच घंटे पहले आपको लगा लेना है, दस से पंद्रह मिनट तक। फिर आपको धुल लेना है उसको। फिर एक घंटे बाद आप दोबारा चेहरा धुलिएगा किसी भी फेस वॉश से, तब आप देखिएगा निखार कितना अच्छा आएगा। ये मैं इसलिए बता रही हूँ क्योंकि जिनको पीलेपन से प्रॉब्लम है ना उनको बता रही हूँ मैं। बट अगर आप इसको रात को ट्राई करते हो तो कोई दिक्कत ही नहीं है। तो इस तरीके से अच्छी तरीके से इसको मसाज करनी है। ये चीज़ भी ज़रूरी है इसमें कि आप रेमेडी तो लगा लो, मसाज वसाज करो ही नहीं, धुल लो, उसमें कोई फिर मतलब दिक्कत होगी नहीं। क्योंकि पता है अगर आप इसको मसाज करते हो ना तभी अंदर के डेड स्पोर्स को और डेड स्किन को ही रिमूव करती है, और साथ साथ में स्किन के अंदर जाके आपकी स्किन को ब्राइट करती है। हफ्ते में आप इसको तीन बार ट्राई कर सकते हो, बहुत ही अच्छे आपको रिजल्ट देखने को मिलेंगे। और मैं तो आपको बोलूँगी इसको रात को सोने से पहले ही लगाइएगा, आपको बहुत ही अच्छे रिजल्ट देखने को मिलेंगे। तो अब ना ये दस से पंद्रह मिनट हो चुके थे, मैंने मसाज भी अच्छी तरीके से कर ली थी। तो दस से पंद्रह मिनट के बाद इस तरीके से नॉर्मल पानी से वॉश कर लेंगे। और आप चाहो तो आप साबुन वाबुन से भी धुल सकते हो, हाथ पैरों पे तो आप साबुन वाबुन से भी धुल सकते हो। तो इस तरीके से आप देख सकते हो ये स्किन आपकी बहुत ही अच्छी तरीके से कर देगा।
तो पैरों की जितनी भी गंदगी थी ना वो निकल चुकी है। मैं आपको ये नहीं बोल रही हूँ कि आप इसको एक बार में लगाओगे तो आप गोरे हो जाओगे, नहीं, एक बार में लगाओगे ना तो ब्राइट स्किन बनेगी, वाइट बनेगी और साथ साथ में आपकी स्किन ना बहुत ही अच्छी तरीके से ग्लो करेगी। और जितनी भी टैनिंग होगी ना, टैनिंग तो फर्स्ट अटैम्प्ट में ही रिमूव कर देगी। टैनिंग ना सनस्ट्रोक की वजह से होती है, अगर आपके सनस्ट्रोक की वजह से टैनिंग हो रही है ना तो वो तो बिल्कुल ख़त्म कर देगी। तो देख सकते हो पैर अच्छी तरीके से मैंने धुल भी लिया और पैर बिल्कुल भी आप देख सकते हो मेरे पीले नहीं हो रहे, क्योंकि मैंने ना अच्छी तरीके से इस तरीके से ना इसमें कस्तूरी हल्दी डाली थी। कस्तूरी हल्दी कभी भी पीला नहीं करती है। अगर आप नॉर्मल हल्दी लेते लेते हो ना और लोगे तो वो थोड़ा सा पीलापन ज़रूर लेके आएगी आपकी स्किन पे। तो मैंने उसका भी आपको उपाय पूरा सोल्यूशन बता दिया है वीडियो में। मेरी थोड़ी सी बोलने की स्पीड तेज़ है, अगर आपको कुछ भी समझ में नहीं आया तो सबसे पहले तो मैं आपसे माफ़ी चाहूँगी दिल से, और आपको कुछ समझ में नहीं आया तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में जाके कमेंट कर सकते हो, मैं रिप्लाई देने की ज़रूर कोशिश करूँगी। और आप मुझे ना चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हो, मेरे चैनल को नई नई वीडियोज़ की नोटिफिकेशन के लिए। फेसबुक पे भी फॉलो कर सकते हो, इंस्टाग्राम पे भी मैं एक्टिव हूँ, तो वहाँ पे भी जाके आप मुझे फॉलो कर सकते हो। डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दे रखी है।